Hi this is me Deepak. So आज हम लोग WEEKLY TRADE के बारे में बात करेंगे कि WEEKLY TRADE हमारा कैसे ले सकते हैं हम हर वीक में, वो NIFTY हो या BANK NIFTY हो, आप ये सेम चीज़ BANK NIFTY में कर, कर सकते हैं। सो, वहाँ प्रोबेबिलिटी थोड़ा ज़्यादा रहता है अकॉर्डिंग टू द NIFTY, क्योंकि हमारा जो बटरफ्लाई जो है, है ना, वो एडजस्टेड है। सो, हम मोमेंट मिला तो भी ठीक है, नहीं मिला तो भी ठीक है, है ना। तो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी अब सक्सेस क्या है कि थोड़ा बढ़ जाता है क्योंकि ये एडजस्ट एडजस्टेड है। सो स्टार्ट करते हैं। ये हर वीक का लिया हुआ ट्रेड है, ठीक है। ये जो भी डेटा दिख रहा है मैंने सब कुछ एनएसई से लिया हुआ है, ये ओरिजिनल डेटा है, हाइपोथेटिकल्स नहीं है, ठीक है। सो बटरफ्लाई का जो बेसिक्स ट्रेड है वो ये है। NIFTY अभी 11,162 ट्रेड कर रहा है एंड ये basics basic iron condor sorry basic butterfly trade लेना है। सो uh, मैं एक चीज़ और बताता हूँ, ये बेबी बटरफ्लाई कह सकते हैं इसे, ठीक है, क्योंकि जो हमारा डिस्टेंस है हमने डिस्टेंस ज़्यादा नहीं लिया है। ओके, सो डेबिट भी हमारा ज़्यादा नहीं है तो रिस्क भी कम है एंड प्रोबेबिलिटी हाई है इसका। सो, ये ट्रेड है 11,162 ट्रेड कर रहा है NIFTY अभी। हमें बाई करना है 11,150 call option at the thirty eight rupees, thirty eight point two eight rupees. So this is this is मतलब सब कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे। सो, आप ऑलरेडी देख सकते हैं स्क्रीन पे, मुझे दोबारा से बोलने की ज़रूरत नहीं है, है ना। सो, अगर ये ट्रेड आप कंप्लीट करते हैं सो हमारा मैक्स जो डेबिट है, मैक्स रिस्क जो है वो 4.25 एंड एंड जो बटरफ्लाई है इसमें आपका मैक्सिमम नुकसान 4.25, इससे ज़्यादा नुकसान इस ट्रेड में नहीं हो सकता, ठीक है। अगर मैं इसे रुपीज़ में कन्वर्ट करूं तो three eighteen rupees point seventy five rupees है ना, ये ये आपका मैक्स रिस्क है, इससे ज़्यादा आपका रिस्क नहीं हो सकता है, ठीक है ना। सो इसमें एडजस्टमेंट्स क्या कर सकते हैं हम लोग, जब भी ये ट्रेड इनिशिएट करेंगे ना, उसके साथ हमें एक अलग से डेबिट डेबिट स्प्रेड बनाना है, ठीक है ना। पुट साइड में, पुट साइड में लिखा हुआ है सब कुछ। सो डेबिट स्प्रेड जो है वो 200 के गैप में होना चाहिए, है ना। सो 11,000 पुट एंड eleven, ten thousand eight hundred put, जो कि आपका 14.2 पॉइंट का ऐसा डेबिट मिल जाएगा आपको, है ना। सो इन केस में क्या होगा कि मार्केट अप एंड डाउन जाएगा तो हमारा चांसेस ऑफ प्रोबेबिलिटी है वो हाई है, हाई है, ठीक है ना। ऐसे केस में मार्केट अगर डाउन साइड गया सो हमें मैक्सिमम रिस्क जो आपको दिख रहा है, मैक्सिमम प्रॉफिट, सॉरी अगर मार्केट डाउन साइड गया तो हमारा जो मैक्सिमम प्रॉफिट है वो आपको one eighty, one eighty one point five, it means, um, thirteen, thirteen thousand six hundred and sixteen, ये हमारा मैक्स प्रॉफिट है। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा डाउन जाता है तो हमारा मैक्स ये है, ठीक है ना। एंड अगेन हमारा वर्स्ट सिचुएशन, हमारा एक, एकदम से ख़राब सिचुएशंस में भी, है ना, अगर NIFTY ऐसे ही रह जाता है तो हमारा मैक्सिमम जो लॉस है वो 1383 का है, ये हमारा मैक्सिमम लॉस है। बट कुछ रियलिटीज़ है जो मैं आपको, मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, है ना। इस ट्रेड में क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज, हाई पॉसिबिलिटीज क्या हो सकता है। जब आप ये ट्रेड लेंगे ना एंड आपके पास टाइम रहेगा अराउंड फोर डेज़ है ना, ऐसा कुछ टाइम रहेगा। तो इस ट्रेड में क्या होगा कि मार्केट अगर थोड़ा भी डाउन साइड मूव कर गया, है ना, या फिर डाउन साइड थोड़ा भी मूव कर गया, आप जो है इस ट्रेड से ऑटोमेटिकली प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। मैंने ऑलरेडी यहाँ मैक्सिमम प्रॉफिट लिखा हुआ है बट सपोज़ अगर निफ्टी अगले दिन के डेट में है ना 200 पॉइंट डाउन हो गया है ना, क्योंकि एक्सपायरी है वोलाटाइल मार्केट है तो इन केस में ऐसे मार्केट अगर डाउन हो गया तो आपको जो आ, आपने जो एडजस्टेड अलग से लगाया डेबिट स्प्रेड आपको इसमें से आ, बहुत ही फ़ायदा हो जाएगा एंड ओवरऑल आपका ट्रेड जो है वो प्रॉफिट में कन्वर्ट हो जाएगा ओके इन केस अगर मार्केट डाउन साइड नहीं जाता अगर अपसाइड में जाता है तो हमारा जो मैक्सिमम है ये मैक्सिमम थर्टीन हंड्रेड है इसमें से भी आप कवर कर सकते हैं क्योंकि हम लोगों को ट्रेड जो है वो एक्सपायरी तक नहीं ले जाना एक्सपायरी लास्ट तक हमें नहीं ले जाना है है ना? उसको एक्सपायरी के पहले क्लोज कर देना है। सो, आपको जो आपने जो मैक्सिमम ये दिया ना आपने इस साइड में एडजस्टेड में 14 पॉइंट है ना यहाँ से भी आप कुछ रिकवर कर लेंगे एटलीस्ट सेवन पॉइंट तो रिकवर कर ही लेंगे क्योंकि जो 14 मैक्स रिस्क है वो एक्सपायरी के दिन के 14 होगा उससे पहले इसका कुछ ना कुछ वैल्यू रहेगा। तो अगर आपके वर्स्ट सिचुएशन आपके ख़राब सिचुएशन में क्या होगा कि आप यहाँ से फिर भी सेवन रुपीज़ कवर कर लेंगे सो आपका जो मैक्सिमम एटीन रुपीज़ दिख रहा है eighteen minus seventy eighteen minus seven so almost ten rupees eleven rupees आपका जो है वो मैक्सिमम लॉस हो सकता है इस ट्रेड में पॉसिबिलिटीज मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज एट से टेन रुपीज़ बट अगर ये हर वीक करेंगे ना सो प्रोबेबिलिटी क्या है कि ज़्यादा है। अगर आप एक के ट्रेड में भी जीत गए ना तो आप कई सारे ट्रेड जो लॉस है उसको संभाल सकते हैं। एंड ऐसे ट्रेड में पॉसिबिलिटी ज़्यादा है कि आपको प्रॉफिट ज़्यादा हो। सो बेबी बटरफ्लाई के साथ हमने एक डेबिट स्प्रेड ऐड कर लिया है। एंड ये पूरा सिचुएशन है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस एंड आप देख सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी ऑफ़ सक्सेस एंड ये लॉस का कितना ज़्यादा है डिफरेंस है ना? थर्टीन एंड ऑलमोस्ट है, जो भी प्रॉफिट है उसका लॉस टेन परसेंट समथिंग है, ठीक है ना? सो इस ट्रेड में हमें कुछ करना है और हमें ये सोचना है दैट कि अगर ट्रेड हमें कुछ भी प्रॉफिट दे दे अप एंड डाउन साइड में तो हमें इस ट्रेड को क्लोज करके निकल जाना है। सो, uh, आपको अगर कुछ और एक्स्ट्रा मुझसे डिस्कस करना है तो you can contact me on double eight zero four zero three eight seven and you can learn learn from me some advance adjustments for iron condor मैं बेसिकली ज़्यादा आयरन कॉन्डर यूज़ कर सक करता हूँ एंड उसमें कुछ मेरा एडवांस एडजस्टमेंट्स है। सो, आप उस चीज़ को लर्न कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैं इस वीडियोस डालते रहूँगा कुछ है ना? आप वहाँ से कुछ ना कुछ करके लर्निंग करते रहेंगे। सो, अगर आपको वीडियोस अच्छा लगा तो प्लीज़ आप थम्स अप बटन क्लिक करें एंड आप नेक्स्ट वीडियोस क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं काइंडली कमेंट भी करें हमें। सो, मैं नेक्स्ट वीडियोस के लिए बनाऊंगा। सो, ये मेरा मैंने इंग्लिश में बनाता था लेकिन अभी ये हिंदी में है। सो, अगर आप कंफर्टेबल हैं तो काइंडली ये भी बताएं कि हिंदी कंफर्टेबल है या फिर इंग्लिश और मिक्स होना चाहिए इसमें। So thank you bye bye and meet on the next videos. Thank you.